अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ नाश्ते में बहुत ही क्रिस्पी कच्चे आलू से बना हुआ नाश्ता, जो आपको खाकर बहुत अच्छा लगेगा तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो अपना फीडबैक ज़रूर मुझे दीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो ये देखिए, ये ले लिए मैंने दो कच्चे आलू। तो मैं देखिए एक कद्दूकस की मदद से मैं इन्हें क्रश करके बड़े साइज़ में फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये हो गए क्रश। ये तीन चार बार पानी से हम अच्छी तरह से धो लेंगे और धोने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसे अच्छी तरह से निचोड़ कर। ये देखिए, ये मैंने सारा पानी इसका निकाल दिया है। कुछ इस तरह से हो चुका है ये। तो फिर इसमें डालेंगे हम कुछ सामान। ये देखिए, इसमें डाल देंगे गेहूँ का आटा। ये मैंने चार चम्मच में गेहूँ का आटा ऐड किया है। बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार होगा हमारा। ये देखिए, इसमें डाल देंगे प्याज। तो प्याज की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रखिएगा। ये देखिए, इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च भी आप अपने हिसाब से रखिएगा कि अगर बच्चे के लिए बना रहे हैं तो थोड़ी कम डालिएगा। ये देखिए, लहसुन की चटनी ऐड कर देंगे इसके अंदर। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसके अंदर। तो इसमें डाल देंगे खूब सारा भरकर हरा धनिया और इन सभी को अच्छी तरह से मिलाएँगे। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा लगता है और झटपट से बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता है, आप बनाइए ज़रूर। तो ये देखिए, इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल को भी हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये देखिए, हम हाथ की मदद से अच्छी तरह से इसका एक डो बनाकर तैयार करेंगे और इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे, बस ऐसे ही इसे अच्छी तरह से डो बना लेंगे। ये देखिए, नमक डालेंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ा सा डालेंगे इसमें मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे हल्दी पाउडर और ये डाला है मैंने आमचूर और इसमें डालेंगे जीरा और इन सभी को फिर से हम अच्छी तरह से मिलाकर इसमें डाल देंगे अजवाइन। अजवाइन ज़रूर डालिएगा, फ्राई की हुई चीज़ों में अजवाइन आप ज़रूर डालिएगा, ये डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है। तो अब इधर देखिए, मैंने इसको डो बना के तैयार कर लिया है। तो मैं इसके एक छोटे छोटे लोई बनाकर तैयार करूँगी। ये देखिए, इस तरह से इसकी टिक्कियाँ बना लेंगे और हाथ पे लगा लेंगे हल्का सा ऑयल ताकि ऊपर हाथ में चिपके ना। तो ये देखिए, इसी तरह से हम टिक्की बनाकर तैयार कर लेंगे ये सारे डो की। तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, हमारी टिक्की बनकर तैयार हो चुकी है। तो मैं आपको आगे का प्रोसेस दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने आटे से ही बनाई है ये इसका घोल और इधर ले लिए हम ब्रेड क्रम्स। तो इधर देखिए, हमने ऑयल को कर लिया अच्छी तरह से गर्म और जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम लेंगे अपनी टिक्की और टिक्की को हम डालेंगे ये आटे की इसमें जो मैंने घोल बनाकर तैयार किया है और इसके ऊपर लगाएंगे ब्रेड क्रम्स। इससे बहुत ही क्रिस्पी ये नाश्ता बनकर तैयार होगा।
तो ये से ब्रेड क्रम्स को अच्छी तरह से लगाकर हम कर लेंगे इन्हें फ्राई। इसी तरह से सारी टिक्की इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये देखिए सारी टिक्की मैंने इसके अंदर डाल दी है और इन उलट पलट कर हम अच्छी तरह से सेक लेंगे। हल्का गोल्डन आने तक इनमें हम इन्हें अच्छी तरह से सेकेंगे। ये बिल्कुल कचौरी को भी फेल करती है, बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है। फूली फूली हमारी ये टिक्की बनकर तैयार हो गई थी। आप नाश्ते में खाएं या फिर शाम के शाम को खाएं तो आपको बहुत ही मज़ा आएगा इन्हें खाने में। तो आप ज़रूर से बनाइएगा। ये देखिए ये गोल्डन हो चुकी हैं अच्छी तरह से। तो ये देखिए हम इन्हें फिर निकाल लेते हैं। आप इन्हें इमली की चटनी के साथ खाएं या टमाटो सॉस के साथ खाएं, सभी के साथ बहुत अच्छी लगती हैं। तो फ्रेंड देखिए सारी टिक्कियाँ मैंने निकाली हैं प्लेट के अंदर और बाकी टिक्कियाँ भी मैं इसी तरह से सेक लूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। और रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। और मुझे अपनी दुआओं में याद रखना और मुझे बताइएगा कि मैं अगली वीडियो आपके लिए क्या लेके आऊँ। तो ये देखिए कितनी क्रिस्पी हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। तो फिर मिलती हूँ मैं आपसे एक नई वीडियो के साथ। Thank you.